दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं कि आखिरकार Stree2, Vedaa और Khel Khel Mein तीनों ही फिल्मों में से सबसे ज़्यादा कमाई डे वन पर किसकी हो सकती है, डे वन पर किसका कलेक्शन सबसे ज़्यादा देखने को मिल सकता है, इन सारी चीज़ों को इन डेप्थ एंड डिटेल में समझेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। पहली बात तो आपको बता दें कि Stree2 का काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। एटलीस्ट दो लाख उनतीस हज़ार छः सौ से ज़्यादा जो है बुक माई शो पर इंटरेस्ट रेट देखने को मिल रहा है। वहीं अगर हम Vedaa की बात करें तो अट्ठारह हज़ार से ज़्यादा इंटरेस्ट रेट इस फिल्म को भी मिल चुका है बुक माई शो पर। वहीं पर अगर हम बात करें Khel Khel Mein, जो कि अक्षय कुमार की फिल्म है, इस फिल्म को पैंतीस हज़ार इंटरेस्ट रेट मिला है। लेकिन यहाँ पर जो एडवांस बुकिंग है वो एडवांस बुकिंग के मामले में Vedaa आगे है। जी हाँ, आपको बता दें कि पचास लाख से ज़्यादा की एडवांस बुकिंग है, Vedaa का ऑफिशियल रिपोर्ट है। और Khel Khel Mein का एटलीस्ट बत्तीस लाख के आसपास का ही जो है एडवांस बुकिंग हुआ है। वहीं अगर हम Stree2 की बात करें तो आठ करोड़ से ज़्यादा यानी कि अप्रॉक्सीमेट नौ करोड़ के आसपास की एडवांस बुकिंग हो चुकी है। तो काफ़ी अच्छा रिस्पांस देखने को मिल रहा है। जी हाँ, तो फिलहाल तो एडवांस बुकिंग इस तरह की रिपोर्ट आई है। रिलीज़ में अभी एटलीस्ट दो दिन बचे हुए हैं और आपको पता ही होगा कि ये हमारे देश की विभिन्न सिटीज़ में इस फिल्म को लेकर जो है अलग-अलग रिस्पॉन्स देखने को मिल रहा है। जी हाँ, आपको बता दें कि हर जगह जो है Stree2 का आ, जी हाँ टिकट प्राइस, जी हाँ टिकट प्राइस की बात करें तो टिकट प्राइस बहुत हाई रखा गया है। जी हाँ, देखा जाए तो नॉर्मली आपको जो टिकट है वो अगर हम जैसे सिनेपोलिस सिनेमा जाते हैं या बहुत सारे आ, जो आइनॉक्स सिनेमाज हैं, जी हाँ, वहाँ पर अलग-अलग टिकट प्राइसेस के रेंज देखने को मिल रहे हैं। जी हाँ, आइनॉक्स में भी एटलीस्ट छः सौ रुपये के गोल्ड, साढ़े तीन सौ रुपये के सिल्वर, तीन सौ बीस रुपये के प्रीमियर और तीन सौ रुपये के एग्जीक्यूटिव टिकट मिल रहा है Stree2 का। वहीं पर अगर हम सिनेपोलिस सिनेमा अगर जाते हैं देखने के लिए तो वहाँ पर Stree2 का नौ सौ रुपये का वी आई पी है, छः सौ रुपये का प्रीमियम और साढ़े पाँच सौ रुपये का एग्जीक्यूटिव और पाँच सौ रुपये का नॉर्मल टिकट मिलता है। तो टिकट प्राइसेस काफ़ी ज़्यादा हाई हैं। जी हाँ, आपको बता दें कि चौदह अगस्त को इस फिल्म का प्रीमियर शोज ऐड कर दिया गया है और काफ़ी लोग चौदह तारीख को ही, जी हाँ देखा जाए तो इस फिल्म के जो है शोज को देखने के लिए जाएंगे, वो भी रात के साढ़े नौ बजे के बाद के शोज रखे गए हैं। जी हाँ, साढ़े नौ बजे के बाद का शो होने वाला है। जी हाँ, कहीं पर नौ पैंतालीस में होगा, कहीं पर नौ साढ़े नौ बजे में होगा। ये ज़्यादातर लोकेशंस पे हो रहा है, चाहे वो बड़े शहर हों चाहे छोटे शहर हों। तो चौदह अगस्त को ही देखा जाए तो कुछ एक डेढ़ घंटे के बाद जो है एटलीस्ट रात के दस साढ़े दस के बाद छोटे मोटे रिव्यू जो है आने स्टार्ट हो जाएंगे फर्स्ट हाफ का, और रात में बारह बजे के बाद तो आपको पता चल ही जाएगा कि भाई फिल्म कैसी है। तो इसी तरह का जो है फ़िलहाल सिचुएशन है Stree2 को लेकर। और ये जो है काफ़ी अच्छा प्लान है मेकर्स का कि भाई चौदह तारीख को ही फिल्म को रिलीज़ करके अच्छे खासे रिव्यू बटोर लो, उसके बाद जैसे ही पॉजिटिव रिव्यू आएगा बॉक्स ऑफिस पर अच्छी खासी जंप करेगी, बाकी फिल्मों को भी डोमिनेट कर देगी आराम से, चाहे वो Khel Khel Mein हो चाहे Vedaa फिल्म का ही क्यों ना हो। वैसे देखा जाए तो फिलहाल Khel Khel Mein को लेकर कहा जा रहा है कि इसकी जो टिकट है, जी हाँ, जैसे सिनेपोलिस सिनेमा में चार सौ अस्सी रुपये का वीआईपी रखा गया है, जहाँ जहाँ पे नौ सौ रुपये का बिक रहा है, आप समझ लो Stree2 का, वहाँ पे चार सौ अस्सी रुपये यानी आधी कीमत पर Khel Khel Mein का टिकट बिक रहा है। दो सौ बीस रुपये तक जो है आपको नॉर्मल टिकट भी मिल जाएगी। अगर देखा जाए तो जेनुअनली स्त्री खे, Khel Khel Mein मूवी का जो है टिकट प्राइस ज़्यादा महंगा नहीं है। जी हाँ, अगर देखा जाए तो अगर हम कंपेयर करें Stree2 की अपेक्षा तो। और वहीं अगर हम देखें जी हाँ, इसके अलावा वेदा फिल्म की, तो वेदा फिल्म का जो टिकट प्राइस है, जी हाँ मैं उसी लोकेशन की बात कर रहा हूँ, अगर सिनेपोलिस में ही देखा जाए तो यहाँ पर भी बिल्कुल वही टिकट प्राइस जो है वेदा फिल्म भी रखी गई है, जो कि Khel Khel Mein का रखा गया एज ए कॉम्पिटिटर देखा जाए तो। तो यहाँ पर जो है सबसे ज़्यादा टिकट महंगा जो है Stree2 का है और सबसे ज़्यादा टिकट भी Stree2 का ही बिक रहा है। फिलहाल जो रिस्पॉन्स है कहीं कहीं देखा जाए तो वेदा और Khel Khel Mein काफ़ी पीछे है और कहीं कहीं देखा जाए तो वेदा और Khel Khel Mein एक दूसरे को कड़ी टक्कर दे सकती है। अब सवाल है कि भाई सबसे ज़्यादा कमाई किसकी होगी डे वन पर। Stree2 को लेकर कहा जा रहा है कि कम से कम वर्ल्ड वाइड 20 से 22 करोड़ के आसपास का कलेक्शन आ सकता है और खेल खेल की बात कर ली जाए तो अगर 2 से 3 करोड़ या एटलीस्ट 4 करोड़ तक का भी कलेक्शन ओपनिंग हो जाता है, वही बहुत बढ़िया बात होगी। अब वेद वेदा के लिए भी एटलीस्ट 6 करोड़ के आसपास का प्रिडिक्शन लगाया जा रहा है कि 6 करोड़ के आसपास का कलेक्शन वर्ल्ड वाइड आ सकता है। अब देखना दिलचस्प होता है कि आखिरकार नंबर 1 स्थान पे कौन से आते हैं, नंबर 2 पे कौन आता है। वैसे आप इस बारे में क्या सोचते हैं, नीचे कमेंट्स में अपनी ओपिनियन जरूर शेयर कीजिए। मिलते हैं रिपोर्ट में, जो कि होगा आपके लिए काफ़ी खास।